काशी विश्णुवात मंदिर और ग्यानवापी मस्जित परिसर में स्तित शंगार गौरी केस में नया मोड आ गया है हिंदू पक्ष की आचिका पर 6 और 7 मई को मस्जित के अंदर विरोग्राफी का आदेश दिया गया है लेकिन मुस्लिम पक्ष ने इसका विरोध जताया है और काया कि किसी भी कीमत पर वो किसी को भी मस्जित के अंदर गुसने नहीं देंगे आखिर क्या है पूरा मामला और आखिर क्यों इस मुद्दे पर राट ठणी हुई है रिपोर्ट के जरीया समझाते है अयोध्या के बाद अब एक और धाम की मुक्ती की बारी 6 और 7 मैं को काशी विश्विनाथ मंदिर और ग्यान वापी मशित की होगी विडियोग्राफी मुस्लिम समाज ने कोड के आदेश का किया विरोध वारनसी डिस्ट्रिक कोट के आदेश पर 6 और 7 मई को काशी विश्वनात मंदिर और ग्यान वापी मश्जित की विडियोग्राफी और फोटोग्राफी की जाएगी कोट के इस आदेश पर मुस्लिम समुदाय के लोगों ने विरोध शुरू कर दिया है और कमीशन को मश्जित में न घुसने देने का एलान किया है अंजुमन इंतजामिया मश्जित के संयुक्त सचिव एसेम यासिन ने कहा है कि वो विडियोग्राफी और सर्विक्षन के लिए किसी को भी मश्जित के अंदर घुसने नहीं देंगे वारानसी के सिविल जजज सीनियर डिविजन रवी कुमार धिवाकर की कोट ने पिछले साल 18 अगस्त 2021 को इस मामले में सुनवाई की थी कोट ने इस मामले पर फैसला सुनाते हुए मंदिर मश्जित परिसर की विडियोग्राफी कराने का आदेश दिया था लेकिन उस फैसले पर अमल नहीं हो पाया इसके बाद कोट ने 26 अप्रेल को इस मामले में फिर से सुनवाई की कोट ने अपने पुराने आदेश को बहाल रखते हुए काशी विश्वनाथ मंदिर और ज्यान वापी मश्जित परिसर समेत श्रिंगार गौरी मंदिर के सर्वे करने का आदेश दिया था आदेश के मताबिक सर्वे के दोरान परिसरों की विडियोग्राफी और फोटोग्राफी भी की जाएगी कोट के आदेश के मताबिक सर्वे के इस काम को 6 मई को किया जाएगा अगर उस दिन किसी वज़ा से काम पूरा न हो पाए तो अगले दिन यानी साथ मई को इस काम को पूरा किया जाएगा कोट ने वादी प्रतिवादी दोनों पक्षों को नोटिस जारी कर इस मामले में सर्वे करने वाले कमिशन का सहयोग करने का भी आदेश दिया है माननी न्याले का पक्ष है कि जो ताखाना है जिसमें धेर सारे विग्रहों का अद्रिश एर्दिश देवाताओं का वहाँ विग्रह पड़ा हुआ है उसमें भी जाए और मस्जिद के जो कथित मस्जिद है ग्यानवापी उसके संपूर्ण भाग में जाए और इसके लिए व में अस्थानी अदालत में दीन मुहम्मद एंड अदर वर्सेज यूनियन ओफ इंडिया के लिए तत्कालिन गौवर्मेंट ओफ इंडिया के लिए मुकदमा किया गया था उस मुकदमे में पूरे परिसर में नमाज अदा करने की याचिका लगाई गई थी साथ ही पूरे मुसलिम पक्ष को दिये जाने की भी याचिका थी लेकिन मुसलिम पक्ष जब किसी भी तरह का साक्ष नहीं दे पाए तो कोट में ये याचिका खारिज हो गई फिर हाई कोट का रुख किया गया इलहबाद हाई कोट ने 1942 में कहा कि वहां कोई भी गत्विधी नहीं की जा सक केवल तीन लोगी नमाज अदा कर सकते हैं। लेकिन अभी के वक्त में काफी लोग नमाज अदा करते हैं और कोट के आदेश की अवहिलना करते हैं। हर जगे डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी न्यूस, गूगल प्ले स्टोर या एप स्टोर पर।